नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Rajasthan Gk के 30 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो कि सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें से क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं, तो यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आज़ादी से पहले राजस्थान का क्षेत्र कहलाता था। आज़ादी से पहले राजस्थान का क्षेत्र क्या कहलाता था? तो दोस्तों इसे पहले जाना जाता था राजपूताना नाम से। किस नाम से जाना जाता था? राजपूताना के नाम से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दो दे रखा है, राजस्थान के इतिहास के प्रणेता कहे जाते हैं, किसे कहते हैं? तो दोस्तों इसका नाम था कर्नल टोड। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्र पाषाण संस्कृति है। इनमें से ताम्र पाषाण संस्कृति कौन सी है जो कि राजस्थान में पाई जाती है? तो दोस्तों राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्र पाषाण संस्कृति आड़ संस्कृति और कालीबंगा संस्कृति है, दोनों ही क्या है? राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्र पाषाण संस्कृति है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Correct answer होगा ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का वह स्थल जो हड़प्पा को तांबे की वस्तुएं की आपूर्ति करता था। इनमें से हड़प्पा का, हड़प्पा को तांबे की वस्तुएं की आपूर्ति करता था वह स्थल कौन सा है? तो दोस्तों वह स्थल है गणेश्वर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? गणेश्वर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच दे रखा है, राजपूताना शब्द के प्रथम प्रयोगकर्ता थे। राजपूताना शब्द था, इसके प्रथम प्रयोगकर्ता कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम था जॉर्ज तामर। कौन थे प्रथम प्रयोगकर्ता? जॉर्ज तामर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के किस स्थल से कुंड या हल रेखा के अवशेष मिले हैं? इनमें से कौन सा स्थल है जहां से हल रेखा के अवशेष मिले हैं? तो दोस्तों उस स्थल का नाम है कालीबंगा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान से प्राप्त अशोक का बाबरू बैराट लघु शिलालेख संबोधित है, कहां से है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पुरोहितों को। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान स्थित मत्स्य देश का एक राजा जो महाभारत युद्ध में युधिष्ठिर की ओर से लड़ा और वीर गति को प्राप्त हुआ, कौन था? तो दोस्तों उसका नाम था विराट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के अधिकांश भाग पर गुप्त वंश का आधिपत्य स्थापित करने वाला गुप्त शासक था, कौन था? तो दोस्तों उन, उसका नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय। कौन था? चंद्रगुप्त सेकंड, जो कि राजस्थान के अधिकांश भाग पर गुप्त वंश का आधिपत्य स्थापित करने वाला गुप्त शासक था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त सेकंड। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का वह स्थल जो पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करता है, इनमें से वह स्थल कौन सा है जो कि पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करता है? तो उसका नाम है बागोर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बागोर। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसने राजस्थान के गणराज्य व्यवस्था को सदा के लिए समाप्त कर दिया? इनमें से कौन है किसने राजस्थान के गणराज्य व्यवस्था को सदा के लिए समाप्त कर दिया? तो उसका नाम है हूण। करेक्ट आंसर क्या होगा? हूण। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, महाजनपदों में से राजस्थान में स्थित महाजनपद थे कौन थे? मत्स्य, अवंती, ये और बी दोनों या मगध? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये और बी दोनों, अर्थात मत्स्य भी थी वह अवंती भी थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Correct answer क्या होगा? Option C. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के किस तीरंदाज को अर्जुन पुरस्कार मिला है? इनमें से किस तीरंदाज को अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्यामलाल मीणा व लिम्बाराम को। दोनों को क्या दिया गया है? तीरंदाज की अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसमें दिया गया है? अर्जुन पुरस्कार। किसमें? तीरंदाज में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में खेल जगत का सर्वोच्च सम्मान दिया जाता है। खेल जगत में जो सर्वोच्च सम्मान दिया जाता है उसका नाम क्या है? तो दोस्तों उसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान खेल रत्न अवार्ड। क्या दिया जाता है? राजस्थान खेल रत्न अवार्ड। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में लिम्बाराम प्रसिद्ध है, किसके कारण प्रसिद्ध है लिम्बाराम? कबड्डी में, गायन में, तीरंदाजी में या कुश्ती में? तो दोस्तों वे है तीरंदाजी में। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मास्को ओलंपिक 1980 ईस्वी में राजस्थान की ओर से भारतीय महिला हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व किया था, किसने किया था? सुनीता पुरी ने, वर्षा सोनी ने, ये दोनों ने या इनमें से कोई नहीं? तो इनमें से महिला हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुनीता पुरी व वर्षा सोनी, दोनों ने ही किया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये व बी दोनों। राइट आंसर क्या होगा? ये व बी दोनों। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मेजर राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का संबंध किस खेल से है? तीरंदाजी से, निकोयान से, निशानेबाजी से या तैराकी से? तो किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निशानेबाजी से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, वह नदी जो कभी राजस्थान की मरुभूमि में प्रवाहशील थी पर बाद में सूख गई, वह कौन सी थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दृषद्वती व सरस्वती। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए व बी दोनों। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के किस क्षेत्र में कभी मत्स्य देश के राजा विराट की राजधानी विराट नगर थी? तो वह थी राजस्थान के दक्षिणी भाग में। कौन से भाग में थी? राजस्थान के दक्षिणी भाग में, जयपुर के दक्षिणी भाग में, राजस्थान के नहीं, जयपुर के दक्षिणी भाग में। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में मिलने वाले प्राक हड़प्पाई स्थल कौन से हैं? तो दोस्तों वो स्थल है सोती व कालीबंगा। राइट आंसर क्या होगा? ए और बी दोनों। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना गया है? ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी मानी गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सरस्वती नदी को सबसे पवित्र माना गया है ऋग्वेद में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सिकंदर महान के आक्रमण के कारण पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरण करने वाली जातियां थी, कौन सी जातियां थी? सीवी, अर्जुनायन व योद्धेय, मालव या ये सभी। तो दोस्तों ये सभी जातियां स्थानांतरण करने वाली थी। करेक्ट आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा केंद्र की स्थापना हुई थी चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। कब हुई थी? चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में खेलों के विकास तथा खिलाड़ियों को उचित अवसर एवं प्रोत्साहन प्रदान करने के उद्देश्य से राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन कब किया गया? तो दोस्तों इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में बास्केटबॉल की शुरुआत कब हुई थी? तो राजस्थान में बास्केटबॉल की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में। कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़तालीस में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का राजकीय खेल क्या है? राजस्थान का राजकीय खेल बताना है। तो राज राजकीय खेल क्या है? बास्केटबॉल। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़तालीस में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में खेलकूद का सम्मान कहाँ बनता है? हनुमानगढ़ में, जयपुर में, दौसा में या कोटा में? तो खेलकूद का सामान कहाँ बनता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हनुमानगढ़ में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में क्रिकेट का प्रारंभ हुआ कहाँ से हुआ?
अजमेर से, भरतपुर से, जोधपुर से, जयपुर से। तो दोस्तों राजस्थान में क्रिकेट का प्रारंभ हुआ था अजमेर से। कहाँ से हुआ था? अजमेर से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के समान कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार के समान ही पुरस्कार दिया जाता है, वह कौन सा है? तो दोस्तों उस पुरस्कार का नाम है महाराणा प्रताप पुरस्कार। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। उस पुरस्कार का नाम क्या है? महाराणा प्रताप पुरस्कार। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब की? राजस्थान सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब की थी? तो दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। करेक्ट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ चौरानवे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.